हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो सबसे पहले सरस्वती पूजा, माँ सरस्वती पूजा की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। बसंत पंचमी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मैं यही ऊपर वाले से प्रेयर करूँगा कि आप बहुत अच्छे नंबर से पास हों, आप बहुत मन लगा के पढ़ाई करें। तो ये चीजें थी। अब कुछ datesheet भी आ चुकी है, मैं थोड़ा सा उसके बारे में भी अनाउंसमेंट डाल देता हूँ। सर datesheet है ना, टेंटेटिव है, मैंने सोचा काफी टाइम से आ गई, लेकिन कुछ बच्चों का कहना था कि सर हमें पता नहीं चल रहा है कि datesheet आई है, और सेमेस्टर 4 के ना सब्जेक्ट सिलेक्शन या फिर जो एग्जाम फॉर्म वगैरह भरे जाते हैं वो भी आ चुका है। तो मैं एक बार datesheet क्लियर कर दूँ। ये datesheet जो है ना वो टेंटेटिव datesheet है, तो आप मान के चलिए जो टेंटेटिव datesheet होता है, टेंटेटिव जो datesheet होता है, यही कहीं ना कहीं नियर बाय फाइनल होता है। तो पहला datesheet, क्योंकि उसके अंदर ना बहुत मेस्ड अप होता है, तो मैं सिर्फ semester 6 की बात कर रहा हूँ, ईआर वाले नहीं है, और ये सीबीसीएस का है, ठीक है। अब ये bcom प्रोग्राम है sol वाले बच्चों के लिए, प्रोग्राम sol का। फर्स्ट एग्जाम आपका एडवर्टाइजिंग, पर्सनल सेलिंग एंड आपका जो, आ, अलग इसके अंदर आपको ऑप्शन भी दिया गया है, उसका पेपर है। 24 के बाद आपको थोड़ा टाइम मिल गया है। 27 को आपका पेपर है प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स का, मैक्रो इकोनॉमिक्स का, और ये कंपलसरी है, जी है, लेकिन sol वाले बच्चों को कंपलसरी कोर सब्जेक्ट है, लेना ही लेना है। इसके बाद आपका मैनेजमेंट है, इसके अंदर हाँ आपको ऑप्शन मिला है, कुछ बच्चों ने मैनेजमेंट लिया होगा और कुछ बच्चों ने क्या लिया होगा। तो यहाँ पे देखो तीन तीन दिन का गैप है, ज्यादा दिन नहीं है। और अगले फिर 3 दिन बाद आपको फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट है या फिर आपका ये। अब कुछ बच्चे कहते हैं सर हमें सिलेक्शन करना कर लिया है और क्या चेंज हो सकता है पेपर? बिल्कुल हो सकता है। सब्जेक्ट चूजिंग में देखो पहले में तो आप ये वाला चूज कर लें, दूसरा आपका कोई ऑप्शन ही नहीं है तो यही करना होगा, तीसरा मैनेजमेंट अकाउंट ही चूज करें, आगे चल के आपको एमबीए वगैरह की तैयारी करना हो तो जरूरत पड़ेगा। चौथे में आप देखो, हालाँकि मैं इंटरनेशनल बिजनेस भी पढ़ाऊँगा, ठीक है ना, और मैं एफओआई भी पढ़ाऊँगा, दोनों ही हमारे पास अवेलेबल है, ऐसा नहीं है कि एक ही सब्जेक्ट है। लेकिन मैं आपको कहूँगा कि आप जो है वो FOI fundamental of investment choose करें, ताकि आपको थोड़ा बेटर और थोड़ा हमें रियल लाइफ के अंदर जानकारी मिले, अपने लाइफ को कैसे मैनेज किया जाए इस चीजों के बारे में जानकारी मिले, ठीक है ना। तो फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट अभी तक हम जितनी भी स्टडी करते हैं पॉइंट ऑफ व्यू कंपनी करते हैं, ये पहला एक सब्जेक्ट ऐसा आएगा आपके लाइफ में जिसके अंदर हमें क्या फायदा होगा एज अ स्टूडेंट। आप सोचोगे कि मेरा किसमें बेनिफिट है, वो चीजें इसमें सिखाया जाता है विद प्रैक्टिकल, ठीक है। तो ये देखिए आपका ये datesheet है पूरा का पूरा, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, जिसने ऑप्शन लिया होगा वो लगा सकते हैं। फिर ये bcom प्रोग्राम है सर, लेकिन ये रेगुलर और एनसी वेब दोनों का एक ही दिन पेपर है। ये भी अगेन 24, 27, 30 और 3 पेपर एक ही दिन है, और सारा का सारा नॉर्मली देखा जाए प्रोग्राम, अब यहाँ पे सेक जो आपको दिया जाएगा, जी जो दिया जाएगा, डिपेंड ऑन के आपके कॉलेज में नॉन कॉलेज में क्या दिया जा रहा है उस पर डिपेंड करता है, इसलिए मैंने उनका सब्जेक्ट का नाम ही नहीं लिखा। तीन चार ऑप्शंस होते हैं। अगला आपका एसओएल हो चाहे रेगुलर हो, ये ऑनर्स में ये गड़बड़ से लिख दिया, ऑनर्स में तो एनसी वेब होता ही नहीं। तो ये हमारा 28 मई से है, 28 मई और फिर 30 मई और फिर 4 और फिर 6, यानी दो दो दिन की छुट्टी, एक में 4 दिन की है, बाकी दो दो दिन का गैप है। ये आपका कोर सब्जेक्ट है, ऑडिटिंग कोर सब्जेक्ट है। ऑडिटिंग हम आज से ही लॉन्च करने जा रहे हैं, जिन बच्चों को रजिस्ट्रेशन करना है वो कर सकता है। और फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट भी है और ये इंटरनेशनल, तो ये को आपको ये चारों के चारों सब्जेक्ट लिखे हैं, ये बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट है, हर बच्चों को यही लेना चाहिए और इसी के अकॉर्डिंग आपको फर्दर स्टडी करनी चाहिए, जो मेरा मानना है, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा datesheet है। अब कुछ बात कर लेते हैं। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि अभी स्टडी स्टार्ट नहीं किया और आप सभी के एग्जाम आप मान लीजिए कि 27 मई से है। मैं अगर बात करूं ना आपसे, तो अगर मैं बात करता हूं फैब, तो फैब में आपके पास सिर्फ और सिर्फ, क्योंकि 30 दिन का तो मंथ होता ही नहीं है, 13 दिन बचे हैं। मैं एक चीज आपको याद दिला दूं, फैब के बाद मार्च, मार्च में आपके थर्टी फर्स्ट, इसके बाद अप्रैल, अप्रैल में आपके 30 दिन, और आ गया मई, मई में 20 तारीख के अराउंड तो पेपर ही है, 20 हो 28 हो तो 20 मान लेता हूं। तो टोटल डेज आप काउंट करोगे ना तो आपको कितने डेज मिले सर, 60, 80, 90, 93, यानी 93 दिन है, 93 डेज है, ठीक है ना। और आपके पास मिनिमम टू मिनिमम 4 सब्जेक्ट तो है ही है, तो आप अगर 4 सब्जेक्ट में डिवाइड करोगे तो 15-20 दिन ही मिल रहा है आपको एक सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए। ऑल्टरनेटिव देखो 20 दिन 22 दिन के आसपास मिल रहा है। ये समय आपको पता भी नहीं चलेगा कैसे चला जाएगा। बीच में कुछ फेस्टिवल्स भी आ जाएंगे, होली आ जाएगा, होली में 2-3 दिन आपके खराब हो जाने हैं, आप एंजॉयमेंट कह सकते हो या फिर यूटिलाइजेशन, जो मर्जी कहिए हो जाएगा। इसके बाद भी कुछ एक फेस्टिवल आ जाते हैं जिससे हमारा समय निकल जाता है उसमें। दूसरी बात, बीच में गर्मियां भी पड़ जाएगी, गर्मी आने के बाद फिर कहीं ना कहीं फैमिली वाले भी प्लान करते हैं कि यार चल हम कहीं गर्मी छुट्टी में चले जाएं, अगर आपके छोटे भाई बहन हैं या कुछ ना कुछ प्लानिंग रहती है। तो मैं बोलूँगा थोड़ा सा जो इससे पहले वाला जो सेशन होता है ना दिसंबर वाला, वो भी फेस्टिवल में होता है, यहाँ फेस्टिवल नहीं होता लेकिन वेकेशन ज़्यादा आ जाता है। तो आप सभी बच्चों को यही कहना चाहूँगा, डोंट वेस्ट टाइम, टाइम बिल्कुल भी मत खत्म करिए। हमारे जितने भी बच्चे यूट्यूब फैमिली हैं, यूट्यूब वाले जितने भी बच्चे हैं, उन सभी के मन में कुछ एक चलता रहता है कि सर कैसे होगा। देखिए यूट्यूब पे कौन कौन सी classes आने वाली है और चल रही है। मैंने आप सभी को बोला कि सर एफओआई की आ गई है क्लास, डल रही है, कल भी एक क्लास डली है। मैनेजमेंट अकाउंट की अब आने लग जाएगी आपके पास क्लास, मैनेजमेंट अकाउंट की ऑलरेडी डली भी है, कॉर्पोरेट अकाउंट की भी जैसे होगी आने लग जाएगी, आपका मैक्रो का भी आ जाएगा सर। जितने भी हैं आप अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं करते। देखो पता है क्या है, आप सब ना ऐसा करते हो जैसे कि पता नहीं मैं आप लोगों को किस चीज के लिए फोर्स कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर अगर मैं आपको अपने चैनल का सारा दिखाऊंगा मुश्किल से दस बारह दिन में बढ़ते हैं, व्यूज होते हैं लेकिन बढ़ते हैं, यानी सब्सक्राइब नहीं करते। अब सीधी सी बात है, आप क्यों नहीं सब्सक्राइब करते हैं ये आपका अपना ओपिनियन है। सभी बच्चों को तो मैं बोलता हूँ, कुछ बच्चे तो हैं सब्सक्राइब जो रेगुलरली हैं। आपके सब्सक्राइब और ना सब्सक्राइब करने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फ्रेंकली बोलूँ तो हमें फर्क पड़ता है। और हमारा थोड़ा सा जो एक आ, कहते हैं ना कि एक प्रेस्टिजियस कह लो या फिर एक चैनल की एक बोलते हैं ना जो नए अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे होते हैं वो। खैर मैं आप सभी को तो यही गुजारिश, मैं रिक्वेस्ट करता हूं, बोलता हूं कि भाई कर लो तो हमारे लिए बेनिफिट है, आपके लिए तो मैं वीडियो फिर भी डालूंगा। आप नहीं करोगे सब्सक्राइब ना तो तब भी मैं वीडियो डालूंगा, ऐसा नहीं कि आपने नहीं करा तो नहीं डालूंगा। मैं तो अपना काम करूंगा, आप अपना काम करते हैं या नहीं करते हैं वो आपके ऊपर है। मैक्रो की क्लास आएगी, कॉस्ट की क्लास आएगी, आपकी जो जो classes होंगी मैं बता देता हूँ। कॉस्ट की क्लास होगी, इसके बाद आपका इंटरनेशनल बिजनेस की classes आएंगी अभी यूट्यूब पे, क्योंकि कुछ बच्चे परेशान हो रहे हो तो उनके लिए मैं बताता जा रहा हूँ। कंपनी लॉ की classes आएंगी यूट्यूब पे, लेकिन कब आएंगी धीरे धीरे सारा सर्कुलर। अब मैं बताऊं, आप देखते जाना कितने सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है ना, फिर आपको पता चलेगा सर वाकई में काफी टिपिकल है। ऑडिट की क्लास आएंगी, ऑडिट की क्लास आएंगी, इसके बाद आपका मैक्रो भी हो गया, कॉस्ट हो गया, ऑडिट हो गया, आ, ये हो गया, ये हो गया, जीएसटी की classes आएंगी। तो आप देख सकते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कितने सब्जेक्ट हो गए, पांच, छ, सात, आठ, नौ, लगभग लगभग नौ, एक आध और सब्जेक्ट हम कोशिश कर रहे हैं एचआरएम लाने की, तो दस सब्जेक्ट के आसपास हो जाते हैं, जिसमें से मैं आप मेरे से काफी टाइम से आप लोगों का बहुत ज्यादा, मैं कहूँ एक तरीके से जो आप लोगों का इतना प्यार मिलता है मेरे लिए कि सर आप करा दो, अच्छे से कराओगे, तो जिस पे मैं सर्कल लगा रहा हूं मैं आपको वो वो सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाऊंगा। इसमें से चार सब्जेक्ट्स तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना, चार सब्जेक्ट्स मैं पढ़ाऊंगा, बाकी अलग अलग टीचर्स हैं। और टीचर ऐसा नहीं है, अभी ऑडिट की क्लास आएगी तो आपको नॉलेज का खुद पता चल जाएगा।
हमने कोशिश करी है उन टीचर को ऐड करें जो कि थोड़ा एक्सपीरियंस हो और रिस्पॉन्सिबल हो। देखो एक टीचर मैं बहुत अच्छा लिया हूँ, टॉप क्लास का टीचर लिया हूँ, रिस्पॉन्सिबल नहीं, आपने पूछा सर ये कैसे कर रहा है, तेरे को नहीं बताएंगे, तो वो चीजें गलत है। सही क्या चीजें हैं कि रिस्पॉन्सिबल बच्चे ने अगर पूछा है तो उसको समझना पड़ेगा हमें कि वाकई हर बच्चे को, क्योंकि हम ये नहीं सोच रहे कि सौ बच्चे में से एक बच्चे के भी अगर मान लो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुई, क्या फर्क पड़ता है, निन्यानवे आ गए। भाई उस एक बच्चे के ऊपर पूरी की पूरी फैमिली टिकी हुई होती है। अभी नहीं टिकी लेकिन दस सालों में तो डिपेंड होगा ना, तो हमारी एक गलती पूरे परिवार को बर्बाद कर सकता है। हम इस हिसाब से लेके चलते हैं आप सभी को, ठीक है ना। तो ये सारे सब्जेक्ट्स हैं। और आप बोलोगे सर जल्दी जल्दी डाल दो, तो मेरे हिसाब से आप खुद समझ सकते हैं कि नौ से दस सब्जेक्ट्स के वीडियो को एडिट करना और फिर उसको अपलोड करना नॉट आ सिंपल टास्क, ये एक बड़ा टास्क है, क्योंकि उसके लिए बहुत हैवी सिस्टम भी चाहिए, बहुत सारी चीजें भी चाहिए, एडिट भी। क्योंकि मैं देखो टाइम पे आपको पढ़ाऊंगा, टाइम पे वीडियो दूंगा, लेकिन जितना ज्यादा सहूलियत हो सकता है। हाँ, एडिट करने वाला अगर पार्ट ना हो ना, तो मैं तो फटाफट बोलूँ भाई अपलोड लगा, एक दिन में आप दस या पंद्रह classes कर सकता हूँ अपलोड, वो चीजें रहेगी। तो ये सारी चीजें सिनेरियो है। तो ये यूट्यूब पे आएगी वीडियो। टाइम टेबल जो रहता है मैं क्लास के बाद फिर पूरा चेक करके फिर मतलब कि नौ दस बजे तक मैं वीडियो को डालता हूँ। तो जितने बच्चे दिन में वेट करते हैं, कोई टाइम नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए टाइम टेबल कर दूं। अब बहुत सारी दिक्कतें हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम है। अब मैं सिंपल सी बात करूं, कुछ बच्चों को लगता है, देखो जैसे अब ना गूगल पे से गूगल आप सर्च मारना, क्या लिख दिया, गूगल लिख दिया ये तो आप सर्च मारना, इन्होंने एक GBPS Google payment system लेके आ गए। अगर मैं सौ रुपए का कोर्स अगर एप्लीकेशन पे किसी को बच्चे को देता हूं ना, तो इस कोर्स के साथ देखो क्या क्या होता है हमारे साथ। तो ये कहते हैं जी जीबी गूगल पे बोलते हैं कि आपका एप्लीकेशन चल रहा है, अट्ठारह परसेंट हमें दो। आप सर्च मार लेना कि जीबीपीएस क्या है और एप्लीकेबल हुआ है या नहीं हुआ है, नहीं तो हम आपके एप्लीकेशन को हटा देंगे प्ले स्टोर से। मैंने कहा यार ये तो बड़ी दादागिरी टाइप की हो गई। गवर्नमेंट कहता है कि भैया ये आपने बेचा है, इसके ऊपर अठारह परसेंट हमें दे दो, छत्तीस परसेंट हो गए। सरकार कहती है कि आपको तीस परसेंट हमें टैक्स देना होगा जितना भी कमाओगे उसके ऊपर। तो आप ध्यान से सोचिए तो साठ से साठ, पचास से साठ परसेंट के अप्रोक्स मान के चलो, वैसे तो साठ प्लस जा रहा है, ये टैक्स ही चला गया। हमारे पास बचा क्या सर, हमारे पास बचा कितने रुपए, मान लो पचास रुपए एक पल को, वैसे तो चालीस है। इसके अंदर जो सेल्स करता है हम उसको हैवी कमीशन देते हैं, ऐसा नहीं कि कमीशन नहीं देते, बहुत हैवी कमीशन देते हैं।
हम लगभग लगभग पचास परसेंट कमीशन देते हैं उनको कि आप जो भी बेचो, क्योंकि हमारे पास वो स्टाफ, अगर मैं बोलूँ मेरे पास जॉब करो तो आने को कोई तैयार नहीं है, तो ज़्यादा मैं कमीशन देता हूँ तभी आपको थोड़ी बहुत सर्विस सेल्स की मिल पाती है। तो थोड़ा बहुत ये चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें मैंने अपना बताया कि क्या प्रॉब्लम है जिस वजह से प्राइस इस बार जो है कम करना थोड़ा सा हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, क्योंकि खर्चे भी नहीं निकल पा रहे हैं, फिर इक्विपमेंट है, डेप्रिसिएशन है, और भी मैं सोच रहा हूँ आप लोगों को कुछ और भी अच्छा फीचर्स दूं। कुछ बच्चे प्लेलिस्ट यूट्यूब पे भटकते रहते हैं, उनके लिए मैं कुछ फ्री वाला प्रोविजन भी करूं, मैं ऐसा कुछ सोच रहा हूं आप सभी के लिए, अब देख ही सकते हो। और बाकी ये सारे सब्जेक्ट्स रहेंगे, और सभी बच्चों को मैं कहूंगा कि भैया टाइम मत वेस्ट करिएगा, बिल्कुल भी मत वेस्ट करिए। सौ दिन है, सौ दिन का प्लेज लीजिए और सौ दिन में पूरे के पूरे जिनके जो सब्जेक्ट से खत्म करिए। बाकी थ्योरी के हैं वो भी टेन ईयर सारे मार्केट में आ गए हैं, टेन ईयर के साथ साथ बुक्स भी सारे मार्केट में आ गए हैं। और आप सभी को मैं कहना चाहूंगा बुक्स जरूर लीजिएगा आप, क्योंकि आप बुक्स खरीद करके पाँच सौ या सात सौ रुपए खर्च नहीं कर रहे, उससे कई लोगों का घर चलता है। वो चीजें आप एक तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा बुक्स लेने को। इसके ऊपर भी खैर मैं एक दिन डिस्कशन करूंगा। अभी फिलहाल बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे सर कुछ ऑफर आ जाए तो बता दो, हम ले लेंगे ऑफर में। तो मैंने वही कहा भैया देखो प्राइस कम करना तो नहीं है, हाँ मैं अभी ये कर सकता हूँ, कोई भी दो कोर्स ले लो या एक कोर्स भी लेते हो, जैसे कि मैं साढ़े छह सौ रुपये का भी कोर्स का प्राइस है एप्लीकेशन पे देखेंगे तो इसको हमने कम कुम कर करा के आपको चार सौ पिछहत्तर रुपये का एक कोर्स है, यानी दो कोर्स आप लेते हो नौ सौ पचास रुपये का है, दो कोर्स आपको नौ सौ पचास रुपये का पड़ जाएगा क्लियरली। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, कोई भी कोर्स लीजिए, आज कैट का लीजिए, एसएससी का लीजिए, bcom का लीजिए, कोई भी ईआर के लीजिए। हाँ इसके अंदर भी बहुत सारे बच्चे जैसे कि बोलते हैं कि सर आ, हम फाइनेंशियली वीक हैं या ये है, जेन्युइनली मैं आपको सीरियसली बताऊं, एक बच्चे ने मेरे से कहा कि सर हमारे पास इतना भी एफर्ट नहीं है कि हम पैसा दे सकते हैं, मेरे पास ग्रुप भी है। हमने कहा कि चलो ठीक है यार तुम फिर कम पैसे में ले लो, जैसे भी है मैं दे देता हूँ, मैं किसी तरह करता हूँ करा। और उस बच्चे का मैंने पता किया जब दूसरे ग्रुप में, क्योंकि bcom के अंदर बहुत सारे जितने बच्चे हैं लगभग लगभग कहीं ना कहीं तो पढ़ते हैं, हमसे कनेक्ट भी है। देखा तो एक जगह डेढ़ लाख रुपए फीस देके वो कोई कोर्स कर रहा था, एक से डेढ़ लाख रुपए। मेरे को लगा यार अब यहाँ पे इतना कर रहे हैं तो मत करिए ऐसा ना, अगर आपको जेन्युइन है तो ऐसे क्या होता है कि आप जरूरतमंद पचास सौ रुपए आपके लिए मायने नहीं रखता और ना ही मेरे लिए मायने रखता है इस पल के लिए, लेकिन जरूरतमंद वालों के हक को मत मारिए। जो जरूरतमंद है अगर वो कहेंगे तो डेफिनेटली उसके लिए हम हैं खड़े, स्टार्टिंग से कहा था। ग्रेजुएशन है, ग्रेजुएशन अच्छे से करिए, आगे चल के आपका BCom, MBA, sorry MBA, CA, CS, उसके अंदर भी हम आपकी जरूर कुछ ना कुछ मदद करेंगे जिससे आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ओवरऑल मेरा बस एक अनाउंसमेंट था कि ये सारे सब्जेक्ट्स आपके यूट्यूब पे आएंगे, और दूसरा कि सर ये चीज़ें datesheet है उनको देख लीजिएगा, और कोई भी कोर्स ले सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर Whats APP करिए, लिंक और बुक्स जो लेनी है, बुक्स के बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया, फिर भी मैं बता दूं कौन सी बुक्स आ, आ चुकी है। कॉस्ट की बुक आ चुकी है, इसका भी लिंक मैं दे दूंगा। कॉर्पोरेट अकाउंट का आ चुका है, इसका भी लिंक दे दूंगा। काफी बच्चे बोलते हैं सर प्लीज नोट्स दे दो, नोट्स। मैं कह रहा हूं मैं बुक से ही पढ़ा रहा हूं बच्चे, आप बुक्स खरीद लीजिए। और बुक्स खरीदने में कुछ नहीं जाता, आप अगर यूट्यूब से पढ़ रहे हैं तो बुक से मैच करिएगा, क्वेश्चन डेफिनेटली मैच होगा आपका। तो ये सारा का सारा हमारा सिनेरियो रहने वाला है। होपफुली आपको चीजें, मेरी बातों को अगर समझ पा रहे होंगे तो समझेंगे उन सारी चीजों को। और जिनका इच्छा करता है कि भैया लाइव क्लास लेना है, लाइव classes होती है, और डाउट्स के सेशन के लिए वो कोर्स ज्वाइन कर ले। और जिनको लगता है सर ये बहुत ज्यादा अमाउंट है, तो उनके लिए हम यूट्यूब पे तो क्लास डाल ही रहे हैं, ठीक है ना। Thank you so much. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए अगर आपको इससे बेनिफिट हो रहा है तो, नहीं बेनिफिट हो रहा है तो एक डिसलाइक का भी आपके पास ऑप्शन होता है, वो भी कर सकते हैं। देखिए मेरी जितने आप मुझे बताएंगे मैं कोशिश करूंगा बेस्ट से बेस्ट आपके लिए कर पाऊं। Thank you so much again.